Hello everyone, I am Ayesha from National Academy of Fire and Safety. तो आज मैं आपको Electrical Safety के बारे में बताने वाली हूँ कि कभी भी अगर आप इलेक्ट्रिकल वर्क कहीं करते हैं तो आप कैसे सेफ्टी मेंटेन कर सकते हैं, क्योंकि इलेक्ट्रिकल जो करंट रहता है, जो भी इलेक्ट्रिकल वर्क रहता है वो बहुत ही रिस्की होता है। ठीक है, छोटे सी भी अगर क्लियर केयरलेसनेस आपने वहाँ की तो वो बड़े एक्सीडेंट में चेंज हो सकता है। तो आपको कैसे खुद को प्रिवेंट करना है, आप क्या कर सकते हैं, उनके बारे में मैं आपको बताने वाली हूँ। तो देखिए, ये कुछ तरीके हैं जिसे आप इलेक्ट्रिकल वर्क अगर आप कर रहे हैं तो वहाँ पे सेफ्टी मेंटेन कर सकते हैं। तो देखिए, सबसे पहले जो इलेक्ट्रिकल करंट रहता है वो हो सकता है आपको करंट की वजह से एक shock ही लगे, हो सकता है वहाँ explosion हो जाए, हो सकता है वो आग में चेंज हो जाए, वो आपको जला दे या वहाँ की चीज़ों को ही जला दे। इतनी चीज़ें हो सकती हैं इलेक्ट्रिकल करंट से। ठीक है, तो आप इससे कैसे बच सकते हैं और ज़्यादा एक्सीडेंट्स क्यों होते हैं? ज़्यादा एक्सीडेंट्स तभी होते हैं जब कोई भी अनसेफ इन्वायरमेंट हो, मतलब जो जगह आप काम कर रहे हैं वहाँ पे काम करने लायक वो जगह ना हो, हो सकता है वहाँ से पानी फ्लो हो रहा है, ठीक है, और हो सकता है कि आ, जो भी वहाँ equipment इंस्टॉल किया गया है उसकी मेंटेनेंस ना हुई हो और वो वर्किंग कंडीशन जो है उसकी ठीक ना हो, वो इलेक्ट्रिक shock दे रहा हो जिस भी equipment को आप ठीक करने गए हैं। ठीक है, और या फिर हो सकता है कि जो पर्सन वहाँ वर्क करने गया है, ठीक है, उसको इतना एक्सपीरियंस ही ना हो। जैसे मान लीजिए कोई नया बंदा आया और फिर वो इंडस्ट्री में आपका जहाँ भी मेन पावर सप्लाई जहाँ से हो रही है पूरी इंडस्ट्री में, वहाँ चला गया और उसे पता ही ना हो, तो ये एक्सीडेंट हो तब भी हो सकता है। तो इस चीज़ पे आपको ध्यान देना होगा। तो आप इसे कैसे कंट्रोल कर सकते हैं ये होने वाले hazards को? तो आप क्या कर सकते हैं, कभी भी ओवरलोड ना करें सर्किट्स को, ठीक है, कभी भी गीले हाथों से उसको ना छुएं वायर्स को, ठीक है। ये सारी चीज़ें आपको ध्यान में रखनी होंगी कि ये ऐसी कंडीशन वहाँ क्रिएट ना हो पाए। कभी भी जो चीज़ आप यूज़ नहीं कर रहे हैं, इलेक्ट्रिकल वायर है या कोई भी अननेसेसरी चीज़ वहाँ है तो उसे हटा देना चाहिए। ठीक है, अगर कोई प्लग है वो आपको यूज़ नहीं करना है तो उसे स्विच ऑफ कर देना चाहिए।
ये देखिए, ये एक अनसेफ कंडीशन यहाँ बन रही है। ठीक है, तो हमें ध्यान रखना है जब भी हम वर्क कर रहे हैं तो ऐसी कोई कंडीशन क्रिएट ना हो और जो भी हम वर्क कर रहे हैं वो सेफ्टी से हो जाए।
देखिए, वैसे तो जब भी इलेक्ट्रिकल वर्क के लिए आप जा रहे हैं तो वहाँ पे पहले परमिट इशू कराना होगा। तो परमिट इशू होगा तो सारी चीज़ें तभी चेक कर ली जाती हैं, तो ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं आती है। पर अगर कोई पर्सन गया और काम करते वक्त ऐसी कोई भी सिचुएशन हो रही हो तो वो चेक कर सकते हैं, तभी हम वहाँ काम करें। वैसे तो वर्क परमिट जब इशू होता है तो ये सारी कंडीशंस चेक कर ली जाती हैं, कोई भी ऐसा वायर तो नहीं है अननेसेसरी वायर, या फिर हो सकता है कोई ख़राब चीज़ हो, वायर जो है वो टूटा हुआ हो जहाँ से इलेक्ट्रिक करंट फ्लो हो रहा हो, तो ये सारी चीज़ें चेकलिस्ट में मेंटेन हो जाती हैं और तभी वर्क परमिट इशू किया जाता है कि वो वहाँ पे काम हम करवा सकते हैं या नहीं। ठीक है, तो ऐसी कंडीशंस तो ऐसे क्रिएट नहीं होती हैं, पर फिर भी जो भी वर्क वहाँ करने जा रहा है उसे इस चीज़ों पे ध्यान देना चाहिए। अब ये बात तो होगी इलेक्ट्रिकल करंट की कि ऐसे ऐसे शॉक लग सकता है, ऐसी कंडीशन होगी तो शॉक लग सकता है, हम ऐसे प्रिवेंशन कर सकते हैं तो हम बच सकते हैं। अब एक होता है स्टैटिक चार्ज। अब आपने देखा होगा कहीं भी बड़ी बड़ी रिफाइनरीज जो रहती हैं, जो ऑयल रिफाइनरीज रहती हैं या फिर ऑयल टैंक्स जहाँ रहते हैं, पेट्रोल टैंक्स रहते हैं या पेट्रोल भी भरवाने जाते हैं किसी भी अपने व्हीकल में, तो तब आपने देखा होगा कि स्टैटिक चार्ज जो रहता है उससे हमें बचना पड़ता है। ठीक है, तो ये स्टैटिक चार्ज क्या होता है, तो इसके बारे में मैं आपको बताती हूँ। स्टैटिक चार्ज जो होता है उसकी वजह से भी ब्लास्ट हो सकते हैं।
ये देखिए, ये है स्टैटिक electricity, ठीक है। स्टैटिक चार्ज हेयर कॉम्ब करने से भी निकलता है, ठीक है। अब क्या होता है कि स्टैटिक चार्ज जो रहता है, स्टैटिक electricity जो रहती है वो फ्री इलेक्ट्रॉन्स रहते हैं जो कि यहाँ से वहाँ ट्रांसफ़र हो जाते हैं। जब भी कोई भी एक चीज़ दूसरे सर, सरफेस पर रब हो रही हो यानी घिस रही हो उस पर, तो स्टैटिक चार्ज जो है जनरेट होता है, ठीक है। तो स्टैटिक चार्ज अगर जनरेट होता है तो उसकी वजह से एक स्पार्क निकलता है और उस स्पार्क से भी आग लग सकती है, तो उस चीज़ पर हमको ध्यान देना होगा। तो इंडस्ट्रीज़ में क्या होता है, जैसे कि कोई भी ऑयल कंटेनर रखा है वहाँ पे या पेट्रोल कंटेनर रखा हुआ है, टैंक रखे हुए हैं, जो बहुत ही explosion मटेरियल रहता है, जो बहुत जल्दी आग पकड़ लेते हैं, कंबस्टेबल मटेरियल रहते हैं, तो क्या होता है वहाँ पे मना होता है हेयर कॉम करना। इनफैक्ट कपड़े चेंज जो करते हैं, जो वुलन क्लॉथ्स रहते हैं, वो भी अगर वहाँ चेंज करना भी मना होता है, क्योंकि क्या होगा उनमें से क्या है स्टैटिक चार्ज जल्दी फ्लो होता है वुलन पे से, तो वो अगर स्टैटिक चार्ज जनरेट होगा तो आग लग सकती है। तो स्टैटिक चार्ज जो है, स्टैटिक electricity जो है, उस पर हमें बिल्कुल ध्यान देना होता है अगर हम कभी भी इंडस्ट्री में ऐसी चीज़ों के आसपास होते हैं तो, ठीक है। अब देखा होगा आपने कि कहीं भी आप मान लीजिए फ्यूल रिफ़िल कराने गए अपने व्हीकल में, तो वहाँ कैसे ब्लास्ट हो सकता है, तो ये मैं आपको बताती हूँ।
कि देखिए इसमें है कि इलेक्ट्रोस्टैटिक जो चार्ज रहता है वो अगर डिस्चार्ज होते हैं तो वो फायर का एक कारण भी बन सकते हैं, आग लगने का एक कारण भी बन सकते हैं, ठीक है। तो देखिए कैसे क्या होता है ये मैं आपको बताती हूँ। अब क्या होता है, जो चार्ज रहते हैं पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज जो रहते हैं वो क्या होता है, बैलेंस रहते हैं और कभी इम्बैलेंस भी हो जाते हैं, ठीक है। अब क्या होता है, जब आप अपनी कार के अंदर बैठे हैं, ठीक है, तो जो आपके चार्ज हैं वो इम्बैलेंस हो गए, क्योंकि आपकी बॉडी से जब आप कार की सीट से रब रब हुए, मतलब उससे आपकी बॉडी रब हुई, तो क्या हुआ, ये चार्जेस फ्लो हुए, कुछ नेगेटिव और कुछ पॉजिटिव चार्ज रब होके इम्बैलेंस हो गए, ठीक है। अब क्या होता है, जैसे ही आप फ्यूल रिफिल करने के लिए उठें, ठीक है, आपने क्या हुआ, नोज़ल को पकड़ा, पेट्रोल की जो नोज़ल है उसको पकड़ा, तो क्या हुआ, उसके अंदर फ्लो होने वाले जो चार्ज हैं वो आपकी बॉडी में फ्लो हुए। क्यों? आपकी बॉडी में जो इम्बैलेंस चार्जेस थे उनको बैलेंस करने के लिए। तो क्या हुआ, वो न्यूट्रली चार्ज हो गए आपकी बॉडी में, ठीक है। फिर क्या होता है, अब जो एक्सचेंज हुए वो क्या कहलाता है, इलेक्ट्रोस्टैटिक चार्ज, ठीक है, स्टैटिक electricity वो कहलाती है, ठीक है, जो कि क्या होता है, स्पार्क के रूप में बाहर निकलती है। अब देखिए ये जो पिक्चर है इसमें ये हैंड के पास एक स्पार्क जनरेट हो रहा है, जो स्पार्क जनरेट हुआ, ठीक है, तो क्या हुआ, ये इलेक्ट्रोस्टैटिक चार्ज क्या है, बैलेंस तो हो गए पर स्पार्क जनरेट हुआ, ठीक है। उसके बाद क्या हुआ, आपने वही हाथ अपने व्हीकल से रब किया, उस व्हीकल से जैसे ही आपने अपना हैंड रब किया,
ठीक है, अब वो क्या हुआ, स्टैटिक चार्ज तो जनरेट हुआ। अब मान लीजिए आपकी बॉडी में जो चार्जेस थे वो क्या हुआ, बैलेंस तो हो चुके हैं। अब अब मान लीजिए जब फ्यूल उसमें एंटर कर रहा है, अभी फ्यूल जो रिफ़िल हो रहा है, और इसी दौरान अगर आप कोई भी चीज़ अगर छू लेते हैं, रब कर लेते हैं अपने हाथ को, या फिर कार के अंदर ही एंटर कर लेते हैं, तो क्या होगा, एक ब्लास्ट हो सकता है। तो इसलिए ध्यान देना होता है जब भी स्टैटिक चार्ज ऐसे जनरेट हो रहा है तो हमें ध्यान रखना चाहिए कि ऐसी कोई भी कंडीशन हम ना क्रिएट करें जिसकी वजह से ब्लास्ट हो जाए। तो पेट्रोकेमिकल इंडस्ट्रीज़ जो रहती हैं, जो ऑयल रिफाइनरीज रहती है, वहाँ पर ये सारे क्वेश्चंस रहते हैं कि आपको कपड़े चेंज करना मना होता है, हेयर कॉम करना मना होता है, और ध्यान रखना होता है कि कोई भी चीज़ किसी चीज़ से रब तो नहीं हो रही है। ऐसा तो नहीं कि आप मान लीजिए एक टैंक आया, ठीक है, एक व्हीकल के साथ एक टैंक आया, पेट्रोल कंटेनर आया, और उसको आपको अब क्या करना है, खाली करना है, तो आपने नीचे टैंक रख के उसको जो फ्यूल है उसमें से उस टैंक में आपने चेंज की, ठीक है, उस उस कंटेनर से वो टैंक में भरने के लिए किया, कोशिश किया, अब वापस आप उस टैंक को वहाँ से दूसरी जगह रखने के लिए ले जा रहे हैं, तो अगर ग्राउंड सरफेस पर वो रब हो रहा है वो टैंक, तो भी ब्लास्ट हो सकता है। तो हमें ऐसी भी कंडीशन क्रिएट नहीं करनी है। तो इलेक्ट्रिक safety जो रहती है, इलेक्ट्रिकल सेफ्टी जो रहती है, उसमें सबसे ज़्यादा ध्यान हमें स्टैटिक चार्ज स्टैटिक चार्ज पर रख देना चाहिए, ठीक है। इलेक्ट स्टैटिक इलेक्ट्रिसिटी जो है वो छोटी सी रहती है, छोटा सा स्पार्क होने की वजह से ये ब्लास्ट हो सकते हैं। तो ये था आज पूरा इलेक्ट्रिकल सेफ्टी। तो इस तरीके से आप अपने वर्क प्लेस पर, अपने जॉब साइट पर सेफ्टी प्रिवेंट कर सकते हैं। So thank you.